नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है शिक्षा के दार्शनिक आधार वन लाइनर क्वेश्चंस के सेकंड वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि फर्स्ट वीडियो के जो क्वेश्चंस थे आपको समझ में आए होंगे, आपके लिए उपयोगी होंगे और आपकी तैयारी में थोड़ा बहुत ज़रूर उनसे फ़ायदा मिलेगा, मुझे ऐसा उम्मीद है। पहले वीडियो में हम चर्चा किए थे 25 क्वेश्चन पर, आज इस वीडियो में हम दोबारा चर्चा करेंगे अगले 25 क्वेश्चन पर। और मैं प्रयास करूंगा कि कंटिन्यूस आपको वीडियो मिलते रहें ताकि आप अपनी तैयारी ऐसे निरंतर करते रहें। इन क्वेश्चंस को मैं आपको कंटिन्यूस देने का प्रयास करूंगा। प्रत्येक टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे, पहले फिलोसॉफिकल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन पर, साइकोलॉजी पर, टीचर एजुकेशन, मैनेजमेंट पर, डिस्टेंस एजुकेशन पर, टीचर एजुकेशन, मतलब प्रत्येक टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों बिना कोई देर किए आइए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक बताएं ताकि वो लोग भी जो है इसका फ़ायदा उठा सकें जो नेट की तैयारी कर रहे हैं शिक्षा शास्त्र विषय में या असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं। मैंने आपको पहले वीडियो में भी दोस्तों बताया था, इसमें मैं आपको पुनः बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन अच्छी किताबें जो ऑथेंटिक बुक हैं वहीं से लिए गए हैं और रेफरेंसेस पीछे दिए गए हैं। आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ से इन क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया है। मैं प्रयास कर रहा हूँ कि अच्छी जगह से इन क्वेश्चंस को कलेक्ट किया जाए ताकि आपको इसका फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों आइए बिना कोई देर किए हम शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो दोस्तों जो फर्स्ट हमारा पार्ट था उसमें हमने एक से लेकर पच्चीस क्वेश्चन तक बात की थी। इसमें हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर क्वेश्चन 50 तक। हर वीडियो में आपको 25 क्वेश्चन मिलेंगे। देखिए यहाँ प्लेटो का कथन है कि जो व्यक्ति ज्ञान को प्राप्त करने तथा नई नई बातों को जानने के लिए रुचि प्रकट करता है तथा जो कभी संतुष्ट नहीं होता उसे दार्शनिक कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, जो व्यक्ति ज्ञान को प्राप्त करने तथा नई नई बातों को जानने के लिए रुचि प्रकट करता है तथा जो कभी संतुष्ट नहीं होता उसे क्या कहते हैं, उसे दार्शनिक कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। हैंडरसन महोदय का कथन है कि दर्शन ऐसी सबसे जटिल समस्याओं का कठिन, अनुशासित तथा सावधानी से किया हुआ विश्लेषण है जिसका मानव ने कभी अनुभव किया हो। ये डेफिनेशंस आपको यहाँ दी जा रही हैं। देखिए दोस्तों, ये आम डेफिनेशंस नहीं हैं, ये डेफिनेशंस कभी ना कभी एग्जाम में आई हैं। उम्मीद ये की जाती है कि हो सकता है कि दोबारा रिपीट हो, लेकिन इससे आपका जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन एक तरीके से वो भी आपके तैयार हो रहे हैं, ये मानकर आप चलें। ये क्वेश्चन जो हैंडरसन महोदय ने कहा है, दोबारा देखते हैं। हैंडरसन ने कहा है कि दर्शन ऐसी सबसे जटिल समस्याओं का कठिन, अनुशासित तथा सावधानी से किया हुआ विश्लेषण है जिसका मानव ने कभी अनुभव किया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए जो दोस्तों कहा गया है शोपेनहावर के अनुसार संसार का प्रत्येक व्यक्ति जन्मजात दार्शनिक है।
ये कहा है, ये कथन है शोपेनहावर का कथन है यहाँ पर ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बर्ट्रेंड रसेल का है, अन्य क्रियाओं के समान दर्शन का मुख्य उद्देश्य ज्ञान की प्राप्ति है। ये जो कथन है यहाँ पर ये किसका है, ये बर्ट्रेंड रसेल का कथन है। वो कह रहे हैं कि अन्य क्रियाओं के समान दर्शन का मुख्य उद्देश्य ज्ञान की प्राप्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। स्पेंसर का कथन है, स्पेंसर महोदय ने कहा है कि वास्तविक शिक्षा का संचालन वास्तविक दर्शन ही कर सकता है। ये क्वेश्चन इस प्रकार भी आ सकता है कि वास्तविक शिक्षा का संचालन वास्तविक दर्शन ही कर सकता है, ये किसने कहा है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन की किसने कहा है, ये स्पेंसर महोदय ने कहा है। ध्यान, स्पेंसर महोदय का ये कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एडम्स का कथन है, शिक्षा दर्शन का क्रियाशील पक्ष है, यही दार्शनिक चिंतन का सक्रिय पहलू है। शिक्षा दर्शन का क्रियाशील पक्ष है और यही दार्शनिक चिंतन का सक्रिय पहलू है, ये कहा है जॉन एडम्स ने, या एडम्स का ये कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। जे एस रॉस के अनुसार, जे एस रॉस कहते हैं कि दर्शन तथा शिक्षा किसी एक सिक्के के दो पहलू हैं, है ना, जो एक ही वस्तु के विभिन्न दृष्टिकोणों को प्रस्तुत करते हैं और वे एक दूसरे में अंतर्निहित हैं। एक क्वेश्चन कई बार दोस्तों आया है कि शिक्षा एक दर्शन एक सिक्के के दो पहलू हैं, शिक्षा और दर्शन एक सिक्के के दो पहलू हैं, किसका कथन है? जे एस रॉस का कथन है। पूरी डेफिनेशन यही है कि शिक्षा तथा दर्शन किसी एक सिक्के के दो पहलू हैं जो एक ही वस्तु के विभिन्न दृष्टिकोणों को प्रस्तुत करते हैं और एक दूसरे में अंतर्निहित हैं। वहीं हम देखते हैं हर्बर्ट महोदय कथन है कि जब तक समस्त दार्शनिक समस्याओं को व्यवहारिक रूप नहीं दिया जाएगा तब तक शिक्षा को चैन नहीं आ सकता। बड़ा अच्छा कथन है ये। हर्बर्ट महोदय ने कहा है कि जब तक समस्त दार्शनिक समस्याएं, जितनी भी दार्शनिक समस्याएं हैं, जब तक उनको व्यवहारिक रूप न दे दिया जाए, जब तक क्या है, शिक्षा को चैन नहीं आ सकता। नेक्स्ट देखते हैं जे एस मिल की डेफिनेशन है। जे एस मिल कहते हैं शिक्षा द्वारा एक पीढ़ी के लोग दूसरी पीढ़ी के लोगों में संस्कृति का संक्रमण करते हैं ताकि वे उस संरक्षण, उसका संरक्षण कर सकें और यदि संभव हो तो उसमें उन्नति भी कर सकें। शिक्षा की डेफिनेशन यहाँ पर है कि जे एस मिल के अनुसार शिक्षा क्या करती है, शिक्षा के द्वारा क्या होता है, एक पीढ़ी के लोग जो है दूसरी पीढ़ी के लोगों में संस्कृति का संक्रमण कर सकते हैं, मतलब ट्रांसमिशन हो जाता है एक, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, ताकि क्या होता है उसका संरक्षण कर सके, जो हमें पीछे की चीज़ मिली हुई है उसको हम प्रिजर्वेशन कर सकें, उसको प्रिजर्व कर सकें और उसके अंदर कुछ ना कुछ बढ़ोतरी कर सकें, उसमें उन्नति कर सकें। ये कथन जे एस मिल का है।
नेक्स्ट डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं जो टैगोर महोदय की है। शिक्षा का अर्थ मस्तिष्क को इस योग्य बनाना है कि वह सत्य की खोज कर सके तथा अपना बनाते हुए उसको व्यक्त कर सके। ये यहाँ पर जो कथन कहा है ये रविन्द्रनाथ टैगोर जी की ये बहुत फेमस डेफिनेशन है कि शिक्षा का अर्थ क्या है, मस्तिष्क को इस योग्य बनाना है कि वह सत्य की खोज कर सके तथा अपने अपना बनाते हुए उसको व्यक्त कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ फ्रॉवेल महोदय का ये कथन है कि फ्रॉवेल महोदय देखिए क्या कहते हैं। फ्रॉवेल महोदय कहते हैं कि शिक्षा वह प्रक्रिया है, यहाँ पर शिक्षा होगा लिखा जाएगा दोस्तों, शिक्षा शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक की जन्मजात शक्तियां बाहर निकलती हैं। शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक की जन्मजात शक्तियां बाहर निकलती हैं। ये जो कथन है ये फ्रॉवेल महोदय का कथन है। विवेकानंद की बात करें तो विवेकानंद ने कहा है कि शिक्षा मनुष्य के अंदर सन्निहित पूर्णता का प्रदर्शन है। ये कथन आपको डेफिनेशन निश्चित तौर पर ये याद होंगे जब हम लोग पढ़ाई अपनी करते हैं तो ये फ्रॉवेल, विवेकानंद, इन डेफिनेशंस को अक्सर हम याद करते हैं। लेकिन यहाँ देने का उद्देश्य दोस्तों यही है कि आपका रिवीजन भी हो जाए और ये डेफिनेशंस एक बार आ भी चुकी है, तो मैं इसलिए यहाँ पर इसको आपको दे रहा हूँ। आगे कैंट महोदय को देखते हैं, सॉरी कांट महोदय को देखते हैं। कांट महोदय कहते हैं कि शिक्षा व्यक्ति की उस पूर्णता का विकास है जिसकी उसमें क्षमता है। ये कथन कांट महोदय का है कि शिक्षा व्यक्ति की उस पूर्णता का विकास है जिसकी उसमें क्षमता है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सुकरात महोदय का कथन है। सुकरात कहते हैं शिक्षा का अर्थ, शिक्षा का अर्थ क्या है? प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में आदृश्य रूप से विद्यमान संसार के सर्वमान्य विचारों को प्रकाश में लाना है। ये कथन किसका है? ये कथन है आपका सुकरात का। वो दोबारा देखें, शिक्षा का अर्थ क्या है? प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में आदृश्य रूप से विद्यमान संसार के सर्वमान्य विचारों को प्रकाश में लाना है। मतलब ऐसे विचार जो हमारे अंदर निहित हैं उनको बाहर की तरफ लाना है। अगला प्रश्न देखते हैं, जॉर्ज बर्कले के अनुसार, जॉर्ज बर्कले कैसे आ, मतलब दार्शनिक एक अनुभववादी व्यक्ति हैं, ध्यान रखिएगा, अनुभववादी दार्शनिक कह सकते हैं। इन्हों इन्होंने दृष्टि का एक नवीन सिद्धांत नामक निबंध तथा मानवीय ज्ञान के सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे। ध्यान रखिएगा, इन्होंने यहाँ पर दो ग्रंथ लिखे हैं, दृष्टि का एक नवीन सिद्धांत, पहला ग्रंथ का नाम क्या है? दृष्टि का एक नवीन, दृष्टि का एक नवीन सिद्धांत नामक निबंध लिखा है, और दूसरा मानवीय ज्ञान सिद्धांत नामक ग्रंथ ये लिखा है उन्होंने। दृष्टि का एक मानवीय सिद्धांत निबंध और मानवीय ज्ञान नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखे गए हैं? ये जॉर्ज बर्कले के अनुसार लिखे गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ मैथमेटिक्स।
नामक ग्रंथ की स्थापना या जो रचना की गई है बर्ट्रेंड रसेल के द्वारा की गई। स्थापना नहीं कहेंगे, कह सकते हैं यहाँ पर रचना किसके द्वारा की गई है, तो जो प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिक्स नामक ग्रंथ की जो रचना की गई है बर्ट्रेंड रसेल के द्वारा की गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रत्यक्षवाद का अर्थ। प्रत्यक्षवाद का अर्थ क्या है? प्रत्यक्षवाद का अर्थ है कि प्रत्यक्ष जगत ही एकमात्र जगत है तथा प्रत्यक्ष ज्ञान ही एकमात्र स्रोत है। ध्यान रखिएगा, प्रत्यक्षवाद क्या कहता है? प्रत्यक्षवाद कहता है कि प्रत्यक्ष जगत ही एकमात्र जगत है और प्रत्यक्ष ज्ञान ही ज्ञान का एकमात्र स्रोत है। ये प्रत्यक्षवाद के लिए आता है कि ऐसा प्रत्यक्ष जगत ही एकमात्र जगत है और प्रत्यक्ष ज्ञान ही एकमात्र ज्ञान का स्रोत है। ये किसके अनुसार है? ये प्रत्यक्षवाद के अनुसार है। अगले अगले हम बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। ह्यूम, दोस्तों ह्यूम की बात करें, ह्यूम कैसे हैं? एक प्रत्यक्षवादी थे। इनके अनुसार विचार, संस्कार तथा संवेदनाओं के प्रतिबिंब प्रतिबिंब हैं। ध्यान रखिएगा, ह्यूम प्रत्यक्षवादी थे, इनके अनुसार विचार, संस्कार तथा संवेदनाओं के प्रतिबिंब हैं। ये किसके अनुसार है? ये ह्यूम के द्वारा है। ह्यूम ने कहा है कि क्या है इन विचार जो है कैसे हैं? विचार, संस्कार तथा संवेदनाओं के प्रतिबिंब हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय दर्शन दर्शन का धर्म से गहरा संबंध है, जबकि पाश्चात्य जो फिलोसफी है का धर्म से कोई संबंध नहीं है। ध्यान रखिएगा, जो भारतीय दर्शन है उसका धर्म से गहरा संबंध है, जबकि अगर पाश्चात्य दर्शन की बात करें, फिलोसफी की बात करें, तो उसका धर्म से कोई संबंध नहीं है। केवल भारतीय दर्शन का ही धर्म से गहरा संबंध है। हर्बर्ट महोदय का कथन है अगले क्वेश्चन में कि वास्तविक शिक्षा का विधान सच्चा दार्शनिक ही कर सकता है। ये जो कथन है कि वास्तविक शिक्षा का विधान सच्चा दार्शनिक ही कर सकता है, ये हर्बर्ट का कथन है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों, जॉन डिवी के अनुसार दर्शन अपने सामान्य रूप में शिक्षा का सिद्धांत ही है। दर्शन अपने सामान्य रूप में शिक्षा का क्या है? शिक्षा का सिद्धांत ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जॉन एडम्स का है, शिक्षा दर्शन का गतिशील पहलू। ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है, आपको याद होगी ये डेफिनेशन जो जॉन एडम्स ने कही है कि शिक्षा क्या है, शिक्षा दर्शन का एक गतिशील पहलू है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आदर्शवादियों के अनुसार, आदर्शवादियों के अनुसार शिक्षा दर्शन से पृथक हो ही नहीं सकती, ये दर्शन की अनुचरी है। ये जो कथन है ये आदर्शवादियों के अनुसार है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, प्रयोजनवादियों के अनुसार शिक्षा का दर्शन से घनिष्ठ संबंध है, किंतु वह उनकी अनुचरी न होकर निर्माण करने वाली सामाजिक प्रक्रिया है। ध्यान रखिएगा, कथन प्रयोजनवादियों का है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव जीवन के सैद्धांतिक पहलू को दर्शन और व्यावहारिक पहलू को शिक्षा कहते हैं। ध्यान रखिएगा, मानव जीवन के सैद्धांतिक पहलू को क्या कहा जाता है? दर्शन कहा जाता है, और व्यवहारिक पहलू को क्या कहा जाता है? शिक्षा कहा जाता है।
तो दोस्तों ये आज के हमारे क्वेश्चंस थे। आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो रिपीट हुए हैं, आगे से उम्मीद करूँगा कि ऐसा ना हो, आ, कोई क्वेश्चन रिपीट ना हो, आपको सब नए क्वेश्चन ही मिले। और मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा कि आप इन सारे क्वेश्चंस को अपने एक रजिस्टर में नोट करते हुए चलेंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा, आप कभी भी उनको रिवाइज़ कर सकते हैं। अगर कहीं आपकी कोई शंका हो, किसी क्वेश्चन पर आपको डाउट हो, तो आप मुझे बिना कोई परेशानी आपको हो, आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। आप बिल्कुल संकोच ना करें कमेंट्स करने में और अपना कमेंट्स करें। मैं प्रयास करूंगा कि अगर आपकी कोई समस्या है तो उसका समाधान किया जा सके। और अगले क्वेश्चन, जो अगला वीडियो है उसमें हम मुलाकात करते हैं अगले क्वेश्चन पर जो 51 से लेकर 75 तक होगा। तो जब तक के लिए थैंक यू। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से शेयर करें और वीडियो का फ़ायदा लें। Thank you very much.